हेलो दोस्तों, बहुत से लोगों का कुछ प्रॉब्लम था कि अटेम्प्ट कैसे करना है, और यहाँ पे एक हम जो पॉइंट ऐड किए हैं कि यहाँ पे निगेटिव मार्किंग का, ठीक है, इसको भी समझेंगे थोड़ा सा प्रैक्टिकल एग्जांपल से, ठीक है। तो यहाँ पे जल्दी में ही देखेंगे क्योंकि यहाँ पे कुछ एक और मतलब यहाँ पे कुछ देखा जाए तो बी एच यू बी एड का एग्जाम हुआ था, तो वहाँ से हमने क्या किया है, PHYSICS PHYSICS और केमिस्ट्री के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं, मतलब जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है, एक जगह नोट कर लिए हैं। वहाँ पे आप क्या करेंगे, एक बार उसको रीड कर लेंगे कि अगर सेम क्वेश्चन आया तो आप इजीली कर पाएंगे। बहुत सारे क्वेश्चन एकदम आपके ही लेवल पे आए हुए हैं, तो वहाँ पे आप देखे देखेंगे भी कि जितना भी लोग पढ़े होंगे उनको आंसर मतलब वो आंसर कर पाएंगे, ठीक है। तो वो हम एक पीडीएफ में भी प्रोवाइड कर देंगे, आप वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख सकते हैं, या आप मैसेज कर सकते हैं मोबाइल पे, या कहीं पे भी आप insta पे जिस जहाँ पे भी आपको मतलब अच्छा लगे वहाँ पे आप कर सकते हैं, ठीक है। हम पीडीएफ भी प्रोवाइड कर देंगे, यहाँ वीडियो में भी दिखा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेते हैं सबसे पहले यहाँ पे अटेम्प्ट। देखिए यहाँ पे जो अटेम्प्ट हम करेंगे, ठीक है, तो जैसे जो भी आपका पहला फेवरेट सब्जेक्ट रहेगा उसको आप करेंगे, ठीक है, पहला फर्स्ट प्रायोरिटी, ये सारी चीज़ें हमने बता दी है, लेकिन कुछ लोग वीडियो देखे नहीं है पहले का, तो उन्हें प्रॉब्लम हो रहा है। हमने सारी चीज़ें बहुत पहले ही बताया हुआ है, ठीक है। तो उसके बाद भी एक बार बता देते हैं कि जो लोग नए हैं, तो यहाँ पे फर्स्ट अटेम्प्ट में मतलब पहला प्रेफरेंस जो भी आप किए होंगे, ठीक है। यहाँ पे मैथ को अवॉइड करेंगे, जिनका मैथ होगा ये हम एक एक तरह से बताया जाए तो यहाँ पे हम मैथ के लिए ही मतलब बीएससी मैथ के लिए और एग्रीकल्चर के लिए बात कर रहे हैं। बायो के लिए आप कोई भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैथ के मैथ को अवॉइड करेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा आपका टाइम टेकिंग होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, आपका केमिस्ट्री फेवरेट है तो केमिस्ट्री उठाएंगे, ठीक है। जैसे मेरा भी था PHYSICS, मतलब एक तरह से देखा जाए तो PHYSICS हमें नहीं आता था ज़्यादा, ठीक है, लेकिन हम इसको सेकेंड नंबर पे करते थे क्योंकि इसमें क्या रहता था कि कम टाइम में आप ज़्यादा कवर कर पाएंगे, और मैथ को आप क्या करेंगे लास्ट में रखेंगे क्योंकि इसमें टाइम चाहिए रहता है और आप आराम से कर पाएंगे। ये क्या होगा कि अगर केमिस्ट्री और PHYSICS में आप इजीली कर पा रहे हैं अच्छे नंबर से, मतलब आपको पता तो चल ही जाएगा कि हाँ हमने इतना अटेम्प्ट कर लिया, ठीक है। उससे क्या होगा कि आपका मोटिवेशन मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप मैथ में भी अच्छे से कर पाएंगे। लेकिन आप क्या करेंगे, मैथ को पहले उठा लेंगे, ठीक है, उसके बाद आपका टाइम लग जाएगा एक घंटा या मान लीजिए कि डेढ़ घंटा भी लग सकता है अगर मैथ को ही करना चाहे तो। उसमें क्या होगा कि ये PHYSICS और केमिस्ट्री भी बिगड़ सकता है। तो आप सबसे पहले करेंगे केमिस्ट्री, केमिस्ट्री को ज़्यादा नहीं टाइम देंगे, तीस से चालीस मिनट देंगे, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा पैंतालीस मिनट देंगे। PHYSICS की बात करें तो जिन्हें आता है वो तो करेंगे, जिन्हें नहीं आता है वो बीस से पच्चीस मिनट देंगे इसको, ठीक है। मतलब अगर आ रहा है तो, अगर नहीं आ रहा है तो फिर स्किप करके सीधे मैथ वाले पे आ जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका अटेम्प्ट इस तरह से आपका होना चाहिए। और यहाँ पे अगर हम निगेटिव मार्किंग की बात करें तो यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि अगर देखिए मान लीजिए कि आप 65 क्वेश्चन सही करते हैं, ठीक है, आप इसको मल्टीप्लाई कीजिए थ्री से, कितना हो गया 195 हो गया। अगर हम यहाँ पे बात करें कि आप 100 अटेम्प्ट किए हैं, ठीक है, आपका 35 गलत, मतलब यहाँ पे जितना भी है 35 गलत हो गया, ठीक है। तो आप समझिए कि ये माइनस पैंतीस कीजिए कितना आ जा रहा है, जीरो हो गया यहाँ पे, और यहाँ पे कितना हो गया सिक्स हो गया, वन सिक्सटी आ गया।
अगर इतना ही सही रहता तो आपका सिलेक्शन हो सकता था, मैं भी हो सकता था, ठीक है, लेकिन अब तो पक्का नहीं होगा। जनरल कैटेगरी की बात कर रहे हैं, ठीक है, और जो मेरा रैंक वैंक आया है सब जनरल कैटेगरी के लिए आया है। 2015 में उतना था नहीं साधन अवेलेबल, मतलब एक तरह से देखा जाए तो इंटरनेट पे कुछ था नहीं, आज तो सब कुछ मिल जा रहा है, लेकिन उस समय नहीं था, तो इसलिए कट ऑफ उसका उतना पे ही बन जाता था, ठीक है। तो यहाँ पे हम जो मेन बात है कि यहाँ पे देखिए 65 करके भी आप 195 लाए हैं, लेकिन आप क्या करेंगे 35 गलत कर देंगे, उसके वजह से 160 आ गया, इसमें आपका सिलेक्शन नहीं होगा। लेकिन अगर आपने वन मतलब 195 ही किया है, मतलब सही किया है और सिर्फ 5 ही गलत किया, ठीक है, तो 5 माइनस कर दिए 190 हो गया। इसमें बहुत ज़्यादा चांसेस है 80 से 90% की आपका एडमिशन हो जाए, भले ही हॉस्टल ना मिले लेकिन आपका एडमिशन तो होगा, आपकी फीसेस तो कम लगेंगी, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, आप देख कर जाएंगे, मतलब ऐसा नहीं है कि आप कुछ भी किए जा रहे हैं गलत सही कुछ भी, ठीक है। तो ये बताना जरूरी था इसलिए हमने बता दिया है। अब चलिए कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं जो आया हुआ है, एक बार हम इसको बस रीड कर देंगे या आप अपने से ही देख लीजिएगा, बस एक बार देख लीजिएगा कि अगर कभी क्वेश्चन आ गया तो आप उसको डायरेक्ट टिक कर पाए, ठीक है। सॉल्यूशन नहीं है कि आप ज़्यादा टाइम है कि आप सॉल्व करें, लेकिन एक बार देख जरूर लीजिए। आप सिंपली क्या करेंगे, स्क्रीनशॉट भी ले लेंगे, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। एक बार देख लीजिएगा, इसमें पूछा गया है पहले में कि which is not मतलब मतलब पूछा गया है कि इक्विलिब्रियम का कंडीशन नहीं है, ठीक है। डेल्टा जी है, डेल्टा एफ है, एच है और डेल्टा एस ग्रेटर देन जीरो, तो ये आपका सही ऑप्शन है, ठीक है। ये जो BHU वाला है उसी का हम डायरेक्ट टिक लगा रहे हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं अगर कोई गलत होगा तो आप कमेंट में कर सकते हैं, हो सकता है ये गलत भी दे देते हैं एक क्वेश्चन, तो वो हम मैनेज कर लेंगे कमेंट में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या है, tangent galvanometer work on a following. Hindi वाले क्या है कि अगर आपको हिंदी चाहिए तो आप कमेंट में मतलब एक तरह से मैसेज कर सकते हैं, तो हम शाम तक या रात में आपको प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। अभी हिंदी का बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा इसलिए हमने लिखा नहीं है। तो यहाँ पे जो दूसरा क्वेश्चन है, tangent galvanometer work on the following effect of electric current, ठीक है, मैग्नेटिक वाला सही है, यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया है BHU की तरफ से। Which of the following acid does not exhibit, मतलब कौन सा फॉलो नहीं करता है स्टीरियो आइसोमेरिज्म, सिट्रिक एसिड है, ठीक है, इसका आंसर दिया गया है, तो ये आप देख लेंगे। अगर हम यहाँ पे बात करें surface tension in a liquid, ये हमने डिस्कस किया भी हुआ है एक वीडियो में, ठीक है। Surface tension in a liquid result due to the follow following types of the force, कौन से फोर्स की वजह से होता है, कोहेसिव फोर्स की वजह से, तो ये आप देख लेंगे। अब चलिए और देख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे इनेंसियोमर पूछा गया है कि enantiomer can be easily distinguished, मतलब कैसे पहचाना जा सकता है, तो पोलरीमेट्री से, ठीक है, पोलरीमेट्री आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा ये, आप एक बार याद कर लीजिए, जो भी नहीं समझ में आ रहा याद कीजिए आप। Which of the following gas is produce by, मतलब एक तरह से देखा जाए तो जो मतलब फर्मेंटेशन प्रोसेस होता है तो उसमें से कौन सी गैस निकलती है, ठीक है, जो केटल होता है, ठीक है, वहां से पूछा गया तो सी एच फोर होगा इसका आंसर। ये आपका न्यूमेरिकल्स है तो इसका चार एम एल होगा, ठीक है, आप डायरेक्ट सॉल्व कर लीजिएगा, अगर आएगा तो अच्छी बात है, नहीं आएगा तो याद कर लीजिए, अगर आया तो डायरेक्ट वहां पे आंसर टिक करेंगे।
अगर यहाँ पे पूछा गया है कि स्ट्रेकर रिएक्शन कुछ है, हो गया होगा यहाँ पे रिएक्शन, ठीक है, is used for synthesis आप किसके लिए, तो अमीनो एसिड होगा, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन आए हुए हैं 2020 के ही आए हुए हैं, तो वो हम सिंपली बस देख रहे हैं, एक बार रीडिंग कर रहे हैं। Among B plus two, M G plus two, C A plus two, H G plus two, the ion which मतलब ion with the minimum polarising power, ठीक है, तो क्या है एच जी प्लस टू है, इसका आंसर है। तो यहाँ पे ये हो गया। अब देखिए यहाँ पे दिया गया है which of the following is not correctly match, ठीक है। एक बार ध्यान से यहाँ पे भी पढ़िएगा कि जो करेक्टली पूछा गया है कि not correctly, ये गलती जल्दी जल्दी में आप गलती कर सकते हैं, ठीक है। तो एक बार जरूर से क्वेश्चन में देखिएगा कि नॉट तो नहीं लिखा है कहीं पे, तो इसका X C F two F X C F six octahedral, ठीक है, ये मैच नहीं किया गया है, ऐसा आंसर है, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है ये चार दिया गया है, इसमें आयनिक रेडियाई का मतलब आर्डर पूछा गया है, तो ये हम डायरेक्ट आंसर लगाए हैं, एन ए प्लस होगा, यहाँ पे आप सिंपल है, आप जानते भी होंगे, N A plus M G plus two हो गया, यहाँ पे ऐसे इसका आंसर होगा, ठीक है। दो ऑप्शन नहीं लिखे हैं क्योंकि उससे नहीं मतलब है। इसमें रमन इफेक्ट पूछा है किसके लिए होता है, इनइलास्टिक स्कैटरिंग के लिए, डायरेक्ट आंसर है, याद कीजिए। यहाँ पे देखिए पूछा गया है which of the following is not property match, देखिए फिर से नॉट पूछा है, अगर प्रॉपर्टी डायरेक्ट जल्दी जल्दी में कर लेंगे तो पहला ये ऑप्शन दिया रहेगा, सही करके चले आएंगे। यहाँ पे नॉट पूछा है तो पीएच ऑफ सोल्यूशन ओस्टवाल्ड, यहाँ पे आंसर दिया गया है, ठीक है। तो ये आप देख लेंगे, ये दो ऑप्शन आपको नहीं समझ में आ रहा होगा तब भी नहीं मतलब है, आप दो ऑप्शन देखिएगा, अगर उसमें से समझ में आ रहा है तब भी आंसर कर पाएंगे। अब देखिए यहाँ पे फॉर द सॉल्यूशन मतलब निगेटिव डेविएशन पूछा है राउल्ट लॉ से, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग पढ़े होंगे, इसका आंसर दिया गया है P total is greater than X A plus partial pressure plus यहाँ पे मतलब मल्टीप्लाई किया गया और X B into partial pressure of B, ठीक है। यहाँ पे ये आंसर दिया गया है। यहाँ पे पूछा गया, ये देखिए मैथ में आया हुआ है पिछले साल, ऐसा ही सिमिलर क्वेश्चन, रिंग दिया था, यहाँ पे क्या दिया गया है, डिस्क पूछा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या है, डायमीटर के अलांग पूछा है, तो M R square by four हो जाएगा। ये सब याद करके जाएंगे, सिंपल सिंपल आता है PHYSICS में, आप कर पाएंगे। यहाँ पे पूछा गया है material is called as semiconductor, ठीक है, if it exhibit the following change in its electrical resistance when the when its temperature is lower, ठीक है। तो यहाँ पे दिया गया था चार ऑप्शन, उसमें से जो ऑप्शन सही है वो रेजिस्टेंस बिकम जीरो एब्रप्टली, मतलब अचानक आपका रेजिस्टेंस क्या होता है, जीरो हो जाता है, ये आंसर दिया गया है। अब देखिए ये क्वेश्चन पॉलीमर से भी बन सक बन जाता है, इसमें freon used as a refrigerant, ठीक है, डाइक्लोरो डाइफ्लोरोमीथेन है इसका आंसर, ये आप एक बार देख लेंगे। ग्रेविटेशनल वेव्स आर, इसमें पूछा गया चार ऑप्शन में ग्रेविटेशनल वेव कैसा होता है, ट्रांसवर्स होता है, लॉन्गिट्यूडनल होता है, या speed with the speed of light, या स्पीड विद द मतलब स्पीड ऑफ साउंड, ठीक है। तो इसमें जो आंसर होगा ये आपका पहला सही है, ट्रांसवर्स होता है और क्या होता है, स्पीड ऑफ ए लाइट के, ना कि साउंड के, ठीक है। तो ये आपका आंसर होगा। यहाँ पे पूछा गया है एक्सप्रेशन फॉर द जार, मतलब यहाँ पे एक तरह से देखा जाए इसका आंसर क्या होगा, A dash B plus A dash B plus A B dash, इसका आंसर हो जाएगा। इसमें लास्ट क्वेश्चन है, which of the following thermodynamic deals with the measurement of a disorder. Disorder आप जानते होंगे रैंडमनेस, रैंडमनेस मतलब सेकंड लॉ आप पढ़े होंगे, del D S equal to क्या पढ़े होंगे, डेल क्यू बाई टी, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ था, लेकिन ये अलग से पूछा गया, मतलब थोड़ा सा इस थ्योरेटिकल बना दिया गया, वहां पे आपको न्यूमेरिकल टाइप में पूछा गया था, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, second law, disorder of a macroscopic system. तो ये सारे क्वेश्चन थे, हम इसका पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे, आप देख सकते हैं। सिंपली हम प्रोवाइड कर दिए हैं इसलिए कि आप अगर देखे रहेंगे तो अगर क्वेश्चन आ जाता है तो डायरेक्टली कर पाएंगे, और मान लीजिए कि दो भी क्वेश्चन फंस जाता है या पांच क्वेश्चन या एक भी क्वेश्चन फंस जाता है या नहीं भी फंसता है तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, दस मिनट आप देखिएगा और बहुत ज़्यादा आपको नहीं देखना है इसके में। चलिए इस वीडियो में यहीं तक रहने देते हैं। हमें नहीं लग रहा है कि इसके बाद भी किसी को प्रॉब्लम होगा, जो मेन लोगों का प्रॉब्लम था वो हमने बता दिया है। अगर कुछ भी प्रॉब्लम होता है इसके बाद भी तो आप कमेंट कर सकते हैं या पर्सनल मैसेज कर सकते हैं या कहीं पे भी insta पे भी कर सकते हैं, हम लिंक दे दिए हुए हैं, ठीक है, तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं। चलिए इस वीडियो में यहीं तक रहने देते हैं।